नमस्कार सभी को। Junior accountant विद्यार्थियों के लिए आपके कीमती समय में से एक थोड़ा सा समय आज मैं लेना चाहूँगा आपका। संडे को अपनी यूट्यूब और एप्लीकेशन पे किसी प्रकार की क्लास नहीं रहती, तो उम्मीद करता हूं कि आपका पिछला कोई पेंडिंग वर्क है उसे आपने कंप्लीट किया होगा आज के दिन में। और थोड़ा सा समय आज इसलिए लेना जरूरी है कि आपकी तैयारी में थोड़ा सा एक बूस्टर डोज का काम करेगी अपनी ये आज की क्लास। जैसा कि मैंने कहा था कि आपके एग्जाम तक मैं आपके साथ में हूं, तो प्रतिदिन आपके लिए कुछ ना कुछ नया मैटर आपके लिए प्रतिदिन उपलब्ध करवाऊंगा। सिंगल डे आपको ऐसा नहीं लगेगा कि गणित के अंदर आज हमें किसी प्रकार की परेशानी आ रही है या हमें यहाँ से हमारा कॉन्फिडेंस वीक हो रहा है। एक दिन भी ऐसा नहीं आने दूंगा पेपर होने तक आपके। पर मैं आज से इससे आगे के क्रम की बातों की शुरुआत करूं उससे पहले मैं थोड़ा सा ज़रूर बोलना चाहूँगा कि आप उन यूट्यूब चैनल से और टेलीग्राम चैनल से आज ही दूरी बना लीजिए जो आपके इमोशनल के साथ खेल रहे हैं। चुनाव होने के बाद में वोटों की गिनती हुई, सरकार डिसाइड होगी, लेकिन मुख्यमंत्री कौन बनेगा ये ना तो कोई टेलीग्राम चैनल वाला राय दे पाया, ना न्यूज़ चैनल और ना कोई यूट्यूब पर। जब इतने बड़े एक निर्णय को कोई नहीं समझ पाया तो आगामी एग्जाम के समय में किसी प्रकार का परिवर्तन होगा नहीं होगा, कब तक एग्जाम होंगे, ऐसे प्रश्नों को लेके जो फालतू की अफवाहें आपके मन में डाल रहे हैं उनसे आप दूरी बना लें। आपका एग्जाम 11 फरवरी को है, ये मान के चलिए, और होना जरूरी है अपने लिए, क्योंकि यहाँ से एग्जाम आगे जाता है तो हमारे लिए नुकसानदायक हो सकता है। और इसलिए इस उम्मीद के साथ में कि 11 तारीख को ही एग्जाम होना है, आपके पास गिनती का समय बचा है, आप अपनी तैयारी को इम्प्रूव करें और अच्छे से अपने सब्जेक्ट को तैयार करें। तो इसलिए ये जरूर बोलना चाहूँगा कि आप ऐसे चैनल और ऐसे टेलीग्राम चैनल से या यूट्यूब चैनल से दूरी जरूर बना ले जो आपको गुमराह कर रहे हैं या जो आपके इमोशनल के साथ खेल रहे हैं। अच्छा कंटेंट दे रहे हैं उनको फॉलो कीजिए और अच्छे पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपनी तैयारी कीजिए। तो ये तो था पहला वार्निंग अपने लिए और पहले समझ जो आप मेच्योर हैं और इतना आपको समझ होना चाहिए। अब उसके बाद में बात करते हैं कि क्या जरूरी था आज की क्लास बनाना अपने लिए।
तो उसमें मैं बोलना चाहूँगा कि बहुत सारे विद्यार्थी अभी भी परेशान हैं, अभी भी उलझन में हैं। प्रतिदिन कॉल के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से मैं सभी को रिप्लाई देने का प्रयास करता हूँ, सभी की मैं कंफ्यूजन को क्लियर कर रहा हूँ। फिर भी मुझे लगा कि एक कॉमन मैसेज मुझे सभी विद्यार्थियों के बीच में छोड़ना चाहिए जो Junior accountant के एग्जाम को हर परिस्थिति के अंदर पास करना चाहते हैं। बहुतों का ये लास्ट टारगेट है, बहुत विद्यार्थियों का नया अनुभव है, तो सभी प्रकार के विद्यार्थी इस एग्जाम के दौड़ में हैं। तो पांच राज नहीं कहूंगा मैं यहाँ पर, मैं ये कहूंगा कि पांच लेवल बनाए हैं मैंने आपको तैयारी के अंदर, और प्रत्येक लेवल आपके 25 में से 5 प्रश्नों को कवर करेगा। अब आपको ये देखना है कि इन पांच लेवल में से कौन सा लेवल आप स्किप कर रहे हैं या किस लेवल पर आप ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, ये आपको डिसाइड करना है। पर मैंने पांचों लेवल में आपको तैयारी करवाई है और करवा रहा हूं मैं, किसी भी भाग को मैं स्किप नहीं कर रहा। और जो पर, पर डे या पहले दिन से मेरे साथ चल रहा है वो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ अभी आगे बढ़ रहा है और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ अपना पेपर देगा। क्या है वो पांच लेवल, उस पर हम बात करते हैं। तो लेवल नंबर फर्स्ट की मैं बात करता हूं, जो उन विद्यार्थियों के लिए तो फायदेमंद है जो फर्स्ट डे से Junior accountant की विज्ञप्ति आई थी, उस समय मैंने मेरा कोर्स लॉन्च कर दिया और लाइव कोर्स के माध्यम से उन्होंने सभी टॉपिक बड़े ईमानदारी से मेरे साथ पढ़े हैं। पर वो विद्यार्थी जो कोर्स में होने के बावजूद भी रेगुलर नहीं थे, उनको मैंने चेताया था, बार बार मैंने मेरी तरफ से प्रयास भी किया था बाय मैसेज या कॉल के माध्यम से कि आप क्लासेस स्किप मत करें, रेगुलर क्लास को लगा के रखें, लाइव नहीं देख पा रहे बाद में देखें। और जिन विद्यार्थियों ने इस बात की समझ रखी उन्होंने अपना क्लासेस को शुरू किया और बड़े अच्छे से प्रैक्टिस की है। उनका कॉन्फिडेंस दो कदम आगे है उन विद्यार्थियों से जो विद्यार्थी किसी प्रकार की लापरवाही कर रहे थे। यहाँ से पूरा कोर्स मैंने 130 से 140 घंटों में पूरा करवाया है। नए विद्यार्थी की बात करूं तो यहाँ से समय कम है आपके लिए, इसलिए मुझे नहीं लगता कि आप इतना बड़ा समय आप अपने अकेले सब्जेक्ट को दे पाएंगे, और मैं भी नहीं चाहता कि आप इतना बड़ा समय इस अकेले सब्जेक्ट को दें, जबकि आपके सिलेबस में बहुत बड़ा पार्ट है अलग-अलग सब्जेक्ट का। तो इतना सारा काम तो नहीं कर पाएंगे। तो नए विद्यार्थियों के लिए तो मैं कहूँगा कि ये लेवल गया, फर्स्ट लेवल आपका खत्म हो चुका है नए विद्यार्थियों के लिए। और पुराने विद्यार्थी जो फर्स्ट डे से मेरे से जुड़े हुए थे, उन्होंने अगर मान लीजिए 70 से 80% कवर कर लिया था और 10-20% किसी प्रकार से हिस्सा छूट रहा था, 50 प्लस परसेंटेज आपने इसमें से कवर कर लिया टॉपिक और कुछ हिस्सा अगर छूट रहा था तो उन छूटे हुए हिस्से को पहले कवर कर लीजिए। ये मेरा पहला मत आपके लिए रहेगा। तो ये हमारा लेवल फर्स्ट, नए विद्यार्थियों के लिए ये लेवल जा चुका है। पुराने विद्यार्थी बचे हुए पार्ट को पूरा कवर कर ले, अच्छे तरीके से व्यवस्थित क्लासें आपके पास में है, प्रैक्टिस शीट आपके पास में है, पीडीएफ आपके पास में है, उसको प्रिंट आउट निकाल के अच्छे से तैयार करें अपने लेवल फर्स्ट अपना।
जिन विद्यार्थियों ने इस लेवल को स्किप कर दिया या देरी कर दी ज्वाइन करने में, मेरी क्लासेस आप तक पहुंचने में देरी की या आप मेरे तक पहुंचने में देरी की है, उनके लिए लेवल टू की बात करता हूं। क्या है लेवल टू? कि उस उतने बड़े समय को जो हमने 130 से 140 घंटों का समय लेके हमने पूरा किया था, उस पूरे सिलेबस को मैं आपके लिए 20 से 25 घंटों में पूरा कवर करूँगा। 20 से 25 दिनों में, सॉरी 20 से 25 दिनों में कवर करेंगे, अपने पूरा टारगेट रखेंगे। प्रतिदिन अपने दो से तीन घंटे की क्लासेस लेंगे, ये एवरेज समय रहेगा अपने लिए। प्रतिदिन दो तीन घंटे, मंडे टू सैटरडे, संडे को क्लास नहीं लूंगा। और 45 से 50 घंटे की क्लास में अपने से पूरा पूरा प्रयास है कि पूरा सिलेबस 45 से 50 घंटे में अपना कवर हो जाए। प्रतिदिन अगर दो घंटे का भी आप समय देते हैं तो मान के चलिए कि एवरेज 25 दिन में आप इसे खत्म कर देंगे पूरी गणित को। सिंगल टाइप को नहीं छोड़ेंगे, सिंगल टॉपिक को नहीं छोड़ेंगे, सिंगल पर्सन को नहीं छोड़ रहे, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से अधीनस्थ बोर्ड जो जिसकी प्रकृति जैसा प्रश्न लाने की है वैसा है, उन सब प्रश्नों को हम कवर करेंगे। इस क्लास में अभी तक हमारे दो दिन की क्लास हो चुकी है। पहले दिन की क्लास ढाई घंटे की रही थी, दूसरे दिन की क्लास तीन घंटे की रही थी। संख्या पत्ती हमारा टॉपिक है। तीसरे दिन की क्लास कल होने जा रही है। टाइमिंग सुबह दस बजे से लेके आगे का समय मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि वो समय बारह बजे भी हो सकता है और एक बजे भी खत्म हो सकता है। प्रतिदिन सुबह दस बजे। तो इसमें अपने डेली टाइप वाइज जितने भी क्वेश्चन होते हैं उतने टाइप के क्वेश्चन करवाऊंगा और आपके सामने वो पीडीएफ जो होगी उसमें से कुछ सिलेक्टेड पांच पांच प्रश्न आप उसे करेंगे। ये बात मैं काफी बार बोल चुका हूं और पिछले वीडियो में भी बता चुका हूं। बोर्ड वर्क की पीडीएफ है वो आपके पास में उपलब्ध होगी, आप उसको डाउनलोड करके अगर आप किसी प्रकार का मैटर सिर्फ देख के करना चाहते हैं, वीडियो नहीं देखना चाहते, बाद में लाइव भी नहीं आ पाते और आपको लगता है कि नहीं मैं वीडियो देखने में समय नहीं दे-, देना चाहूंगा, मैथ मेरा अच्छा है, मैं केवल देखना चाहूंगा कि सर ने जो करवाया है कुछ नया है तो मैं उसे नोट डाउन करूं या अलग से समझूं, तो उसके लिए आप पीडीएफ बिल्कुल आप अपने मोबाइल गैलरी में डाउनलोड करो, जरूरत पड़े तो प्रिंट आउट निकालो, नहीं तो वहीं देख के खत्म करो। बहुत बड़ा मैटर कलेक्शन करने का समय नहीं है अब अपने पास में। टाइप वाइज प्रैक्टिस शीट है आपके पास में, जो मैंने पढ़ा दिया उसमें से दो दो पाँच पाँच प्रश्न आप कर लीजिए ताकि आपका अपने हाथ की आदत बन जाती है उन प्रश्नों को करने की। क्रैश कोर्स के माध्यम से पार्ट टू लेवल टू, जो विद्यार्थी पहले नहीं जुड़ पाए वो आज ही क्लास को ज्वाइन करें और बचे हुए समय में बीस पच्चीस दिनों में पूरी गणित निकालना और उस बीस पच्चीस दिनों में आप जिस प्रश्नों को जीरो मान के चल रहे हैं या पाँच दस परसेंट का आप उम्मीद करके चल रहे हैं, उस ग्राफ को यूं मान के चलिए कि आपकी उम्मीद से मैं ज्यादा तक लेके चलूंगा और होगा इंप्रूव। जो विद्यार्थी जुड़े हुए हैं यूट्यूब के माध्यम से जुड़े हुए हैं, एप्लीकेशन के माध्यम से, आप उनसे जरूर फीडबैक लीजिए कि क्या वास्तव में हमें फायदा होगा क्या। आप अपने प्ले स्टोर पे जाके एप्लीकेशन का रेटिंग चेक करें, यूट्यूब पर प्रत्येक वीडियो के कमेंट चेक करें, आपको अपना फीडबैक अपने आप समझ में आ जाएगा कि हमें क्या करना चाहिए। इसी प्रकार से चलते हैं अपना लेवल थर्ड। जैसा मैंने कहा कि बहुत बड़ा समय नहीं लूंगा आपको। अब बात ये आती है हम एक सौ तीस से पचास घंटे का समय भी नहीं दे पाए, हमें लग रहा है कि बीस पच्चीस घंटे का समय तो दे देंगे, लेकिन कुछ और कोई छोटा तरीका है तो वो तरीका अपने पास में मैराथन।
पाँच से छः घंटे के लाइव क्लास में लेके आऊँगा, कल के दिन में ही लेके आऊँगा। इस मैराथन क्लास के अंदर मैं क्या रखूंगा कि आपके सौ प्लस पर्सन लेके आऊंगा, सिलेक्टेड सौ प्लस पर्सन होंगे, सौ प्लस पर्सन होंगे। प्रत्येक चैप्टर से मैं दस से बारह प्रश्न उठाऊंगा, प्रत्येक चैप्टर से दस से बारह क्वेश्चन उठाऊंगा और हर चैप्टर को क्रम से लेके चलेंगे। हम पहला चैप्टर नंबर सिस्टम पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में संख्या दशमलव वाली बात पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में अनुपात समानुपात, फिर प्रतिशत, सरल ब्याज, लाभ हानि, चक्रवृद्धि ब्याज, time and work, time and speed और स्टैटिक्स पे जाके हम रोक देंगे अपनी क्लास को लाइव क्लास के माध्यम से, जो कल सोमवार को शाम को सात बजे मैं आपके साथ में आऊँ। आप अपनी इतने बड़े एग्जाम के लिए उम्मीद करता हूं कि पाँच घंटे का अपना कीमती समय मेरे लिए जरूर निकालेंगे। और मैं मेरे लिए नहीं कह रहा, ये आप अपने लिए निकालेंगे, क्योंकि गणित के इन पाँच घंटे में आपको खुद को एक फील हो जाएगा, एक ऐसा कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा आपके अंदर कि आपको लगेगा कि अब हम गणित कर सकते हैं और बहुत अच्छे से मिला है अपने को यहाँ पर। जितना आपने सोचेंगे उससे ज़्यादा मैं प्रयास करूंगा आपके लिए कल के दिन में। तो लाइव सात बजे कल आना है, पाँच से छः घंटे की क्लास लेगी, सारे टॉपिक आपके सामने निकालूंगा, प्रत्येक टॉपिक के हर टाइप में से सिंगल सिंगल क्वेश्चन उठा के मैं आपको कुछ एक्सप्लेन भी करता चलूंगा, समझा भी दूंगा और उनसे आप अपना ये भी देख लेंगे कि अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो क्या हम कर पाएंगे, तो आप अपना मूल्यांकन भी कर। लेवल थर्ड मेन कोर्स जो आप मिस कर गए या जुड़े हुए हो। दूसरा क्रैश कोर्स अगर आप अभी भी नहीं ज्वाइन किया तो जरूर करें, मैं ये कहना चाहूंगा। और तीसरा क्रैश कोर्स मेन कोर्स में है तो फिर इनके साथ आप मूल्यांकन करेंगे, लेकिन अगर दोनों ही कोर्स में नहीं है तो फिर आप देखेंगे कि क्या हमने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट भाग छोड़ दिया या एक जो समय हमने निकाल दिया तैयारी में, उस तैयारी में कहीं ना कहीं थोड़ी सी चूक हुई, हमें क्या हमें आपस में नहीं मिलना चाहिए था अपने को थोड़े समय पहले, और अब भी मिले हैं तो क्या अपने को डिसीजन लेना पड़ेगा कि इनकी क्लास ज्वाइन करें कि ना करें। मेरे ख्याल से आपका जवाब यस में आएगा और आप ये कहेंगे कि क्लास ज्वाइन आज ही कर लेनी चाहिए। तो ये हमारा तीसरा मैराथन क्लास, फिर से बोल रहा हूँ, कल शाम सात बजे सोमवार को, क्योंकि आज संडे है तो कल मिलेंगे अपने सात बजे अपनी क्लास लगाएं। ये हमारा तीसरा जो कि मैराथन क्लास के लेवल थर्ड। आ जाते हैं लेवल फोर्थ पे बात करते हैं। लेवल फोर्थ पे मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको करवाए। अब तक हम पांच टॉपिक कर चुके हैं, जिसमें संख्या पत्ती, अनुपात समानुपात, प्रतिशत, उसके साथ साथ अपना चक्रवृद्धि ब्याज और स्टैटिक्स। अभी हमारे चार टॉपिक बाकी हैं, सरल ब्याज, लाभ हानि, time and work, time and speed, जो कि कल के मैराथन क्लास के बाद में मंगलवार से प्रतिदिन जो आठ बजे का मेरा समय है उसमें लाइव क्लासेस के माध्यम से प्रीवियस प्रश्नों को मंगलवार को हम टाइम एंड वर्क टॉपिक के साथ शुरुआत कर देंगे।
प्रत्येक दिन जो मैं पीडीएफ आपको करवाता हूं, अगर वो पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना चाहिए aimers academy के नाम से। aimers academy मैथमेटिक्स आप सर्च मारेंगे, मैथ्स मारेंगे, aimers academy मैथ अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मेरा चैनल दिखाई देगा। नहीं तो प्रत्येक यूट्यूब के वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि मुझे पूरा का पूरा एक चैप्टर की एक सिंगल पीडीएफ चाहिए जिसको मैं अच्छे से कर पाऊँ, तो फिर मैंने कहा कि वो मेरे उसी पेड कोर्स के अंदर जिसका प्राइस 299 है, और 299 के अंदर आपके पास में आपका कंप्लीट कोर्स आ जाएगा, आपके पास में आपका क्रैश कोर्स आ जाएगा, आपके पास में प्रीवियस ईयर क्लासेस आ जाएगी और सभी भाग की पीडीएफ बड़े अच्छे से आपको व्यवस्थित, और उन सभी पीडीएफ को आप गैलरी में अपने डाउनलोड कर सकते हैं एक्सपोर्ट ऑप्शन के साथ। तो ये हमारा लेवल फोर्थ प्रीवियस ईयर प्रश्नों के माध्यम से बचे हुए टॉपिक मैं करवाना शुरू कर चुका हूँ मंगलवार से। पहले के क्लासेस आप कैसे कवर करेंगे वो आपको देखने, क्योंकि मैंने बताया प्रत्येक लेवल आपके पांच परसेंट सेव करेगा। अब आप कौन से पांच परसेंट उठाना चाहते हैं वो आप पर डिसाइड। और मैं ये चाहता हूं कि आप किसी भी लेवल को मत सोचिए, छोड़िए, हमें पूरे के पूरा अगर स्कोर करना है, मैक्सिमम 25 प्लस चलना है, तो मैं ये जरूर कहूंगा कि वो विद्यार्थी, उनकी पूर्ण जिम्मेदारी मेरी है। यदि आप पांचों ही लेवल में मेरे साथ में जुड़े हैं और फिर आप अगर ये कहें कि पेपर के बाद में 20 प्लस कम स्कोर हुआ तो फिर मैं पूर्ण रूप से मेरी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। पर ऐसा होगा नहीं। एक अनुभव के साथ मैं मेरी ये बात बोल रहा हूँ, किसी प्रकार का अंदाजा नहीं लगा रहा मैं। तो इसी प्रकार से चलते हैं अपना फिफ्थ और अंतिम लेवल। पांचवा लेवल कहता है कि जब आपने इतने सारा कुछ पढ़ लिया, अब हमें जरूरत है प्रैक्टिस टेस्ट की। प्रैक्टिस टेस्ट को भी मैंने दो भागों में बांटा है। एप्लीकेशन में आज अभी किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं रखा आपके लिए। हर टॉपिक के 25-25 प्रश्नों के मैं टेस्ट आपको उपलब्ध करवा रखे हैं, आप उनमें जाके अपना मूल्यांकन जरूर करें। टेस्ट सीरीज फोल्डर में जाएंगे aimers academy के एप्लीकेशन में और अपने सभी टॉपिक को करके देखें ताकि आपको पता चले कि प्रश्नों का स्तर कैसा हो सकता है और आप उन 25 प्रश्नों में से कितना सही कर सकते हैं। जैसे ही अपने प्रीवियस ईयर की क्लासेस कंप्लीट हो जाएगी, बचे हुए चार टॉपिक पूरे हो जाएंगे, उसके बाद में मैं आपके लिए मॉक टेस्ट लेके आऊंगा यूट्यूब पर। मॉक टेस्ट के साथ में भी अपने बात करेंगे। मॉक टेस्ट के अंदर अपने पास में 25 परसेंट मैं प्रतिदिन लाइव के रूप में लेके आऊंगा। एकांतर क्रम में एक दिन छोड़कर अगले दिन पेपर रहेगा, अपने यूट्यूब पर मैं लेके आऊंगा। 25 प्रश्नों को आपके सामने रखूंगा और आप ये मूल्यांकन करेंगे कि प्रत्येक टॉपिक में से आने वाले किस प्रकार के प्रश्न को आप कर पा रहे हैं और किस प्रकार के प्रश्न में आपको अभी भी दुविधा बनी हुई है या परेशानी आ रही है, और जिस टाइप के प्रश्नों में परेशानी आ रही है उसको तुरंत वहां पर एप्लीकेशन में आके चेक कीजिए कि किस इस प्रकार के टाइप के प्रश्न अगर हमारे सामने पेपर के दौरान आते हैं तो हमें क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। ये मैंने आपके लिए पांच लेवल बनाए थे और इसलिए मैंने कहा था कि इन पांच प्रकार के लेवल बने हैं, पांचों लेवल से आपको निकल के आना है।
आपका समय कम है और समय कम है तो ये आपको अपनी समझ के साथ देखना है कि कौन सा हिस्सा छोड़ना है और कौन सा हिस्सा पढ़ना है। और इन पांचों लेवल में निकलने के लिए आपकी जेब से जो खर्चा होगा वो केवल 299 का। यदि आपको लगता है कि हम किसी प्रकार का ये खर्चा नहीं कर सकते तो मुझे बिल्कुल पर्सनली आप मैसेज करें, कॉल करें, मैं वो भी नहीं लूँगा आपसे। पर मैं ये जरूर कहूँगा कि Junior accountant की मैंने जिम्मेदारी ली है पूर्ण रूप से कि गणित मैं आपका अच्छा करवाऊंगा और गणित के मैक्सिमम परसेंट सही कराऊंगा। मैं ये अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ सकता। और इसके लिए ज़रूरी है कि जिस जिस प्रकार से मैंने आपको तैयारी करवाने का प्रयास किया है आप उन्हें स्किप मत करें। जो मैं आपके लिए दे रहा हूं, और मैंने आपसे ज़्यादा बड़ा समय नहीं, प्रतिदिन ये कहा था कि आप अपने तैयारी के 24 घंटों में से बाकी 23 घंटे दे दीजिए किसी भी क्लासेस को अपने लिए। मेरे लिए प्रतिदिन एक घंटे का समय जरूर निकालें अपनी प्रैक्टिस करने के लिए, क्लासेस देखने के अलावा, और एक घंटे का समय आप दे सकते हैं। और इस एक घंटे के बदले में आपके 20 प्लस परसेंट सही होंगे, ये मैं विश्वास दिलाता हूं। और वो विद्यार्थी जो जीरो मान के चल रहे थे, निश्चित मानिए आप 50 प्लस स्कोर करेंगे अपने इस। तो इसी के साथ मैं मेरी बात को रोकता हूं। आप अभी से इन बातों को फॉलो कीजिए, अपनी समझ से आप डिसाइड कीजिए कि अब यहां से हमें क्या करना है। मैंने मेरी तरफ से बता दिया कि अब क्या किया जा सकता है, ये मैंने बताया है। आप क्या करेंगे ये आपकी क्षमता है। कल मिलते हैं। मैं मेरा एक लेवल थर्ड का तीसरा प्रयास करने जा रहा हूं मैराथन के रूप में। शाम को 7 बजे जरूर आएंगे आप सभी विद्यार्थी और लाइव सेशन के माध्यम से देखें कि आपका प्रतिद्वंदी आपसे कितना अच्छा गणित करता है और आपको गणित करने में कहाँ समस्या आ रही है। समय के साथ जब आप चलते हैं क्या अच्छे प्रश्न को कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि समय का दबाव एक बहुत बड़ा दबाव होता है जब हम पेपर के अंदर बैठे होते हैं। उस दबाव के साथ अपने इस क्लास को देखेंगे तो समझ में आ जाएगा कि अगर पेपर का अगर इस प्रकार का स्तर रहा तो हम कितने प्रश्न सही कर पाएंगे। एक आसान स्तर का भी प्रश्न रहेगा और एक ऐसा मुश्किल स्तर भी रहेगा प्रश्न जिसे करने में पसीने छूटे अपने। तो इसी के साथ मेरी बात को मैं रोकता हूँ। उम्मीद है कि जो मैं आज बताने जा रहा था, आपको समझाने जा रहा था, वो बात समझ चुके होंगे और मेरा इशारा भी आप अच्छे से जान गए कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा था। पर मेरा प्रयास अंतिम रूप से एक ही है कि आपके गणित के अधिकतम प्रश्न मैं सही कराऊं। मिलते हैं कल नई क्लास के साथ।